Good morning to all of you. So today we will discuss rotational invariance of space and conservation of angular momentum. ठीक है, इसको हम वेक्टर अप्रोच से एक्सप्लेन करेंगे। अब सपोज हमारे पास दो पार्टिकल्स हैं ए एंड बी, और वो एक frame of reference, suppose X Y Z आपका एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, उसमें दोनों पार्टिकल्स हैं आपके और उनके पोजीशन वेक्टर्स हैं आपके R one and R two. ठीक है, अब आपने क्या करना है, अगर आप इस दोनों पार्टिकल्स को आप रोटेट करते हैं से थ्रू सम एंगल, कोई भी आपने एंगल ले लिया है, ठीक है ना, तो अब आपको पता है by the isotropy of space जो उन दोनों का नेट जो पोजीशन है वो क्या है, जैसे R one minus R two है यहाँ पर, the distance between the two particle that will remain same. ठीक है, अब जो पोटेंशियल एनर्जी होती है that is a function of the separation between the particles, तो पोटेंशियल एनर्जी भी आपकी क्या रहेगी, सेम रहेगी दोनों सिस्टम्स में, एक आपका ओल्ड सिस्टम और सेकंड जब आपने सिस्टम को थ्रू सम एंगल रोटेट कर दिया, ठीक है, तो दैट मीन्स आपकी potential energy U R one R two that is equal to U R one minus R two. ठीक है, अब जब आपने सिस्टम को से एंगल डी ओमेगा से रोटेट किया, ये वाला एंगल कितना है डी ओमेगा, ये वाला भी और ये वाला भी, ये डी ओमेगा आपका एंगल है, इससे आपने रोटेट किया, तो सपोज आपकी पोजीशन वेक्टर जो आर वन था वो चेंज हो गया R one plus D R one में, ठीक है, और जो आर टू था वो चेंज हो गया R two plus D R two में, जब आपने सिस्टम को डी ओमेगा एंगल से रोटेट किया। ठीक है, लेकिन मैंने आपको क्या कहा है, जो पोटेंशियल एनर्जी किस पर डिपेंड करती है, separation between the two particles, और सेपरेशन दोनों की क्या रही है, सेम रही है आपकी, तो जो पोटेंशियल एनर्जी है आपकी U R one R two वो क्या रहेगी, that is equal to U R one plus D R one R two plus D R two. ठीक है, तो पहले और बाद में पोटेंशियल एनर्जी क्या रहेगी आपकी, सेम रहेगी। अब राइट हैंड साइड को हम टेलर थ्योरम से एक्सपेंड कर देते हैं। टेलर थ्योरम से एक्सपेंड करना मैंने आपको बताया हुआ है। तो R one plus D R one R two plus D R two किसके बराबर हो जाएगा, that is equal to U R one R two plus D R one dot grad one U plus D R two dot grad two U. ठीक है, ये वाली वैल्यू आपने राइट हैंड साइड सब्स्टिट्यूट कर दी है, तो यहाँ से आ गया U R one R two that is equal to U R one R two, ठीक है, plus D R one dot grad one U plus D R two dot grad two U. यहाँ से U R one R two आपका कैंसिल हो गया, तो रिमेनिंग कितना बचा है आपका, D R one dot grad one U plus D R two dot grad two you that is equal to zero. ठीक है, अब आपको पता है फोर्स क्या होती है, that is negative of gradient of potential, F is equal to minus grad U.